आज मैं आपको स्ट्रोक रिहाबिलिटेशन के बारे में बताना चाहता हूं जैसा कि आपने देखा होगा अपने आसपास काफी लोग ऐसे हैं जिने फालिश का अटैक पढ़ने के बाद हाथ पैर में पर्मनेंट डिसेबिल्टी कमी आ जाती है और वो इस हाथ पैर की ताकत जिन्दी भर के लिए खो देते हैं ऐसे मरीजों के अंदर स्ट्रोक रिहाबिलिटेशन का रोल आता है और स्ट्रोक रिहाबिलिटेशन सिर्फ फिजियो थेरपी नहीं है उसके बहुत सारे और भी पहलू है जो हमें अपने मरीज के लिए इस्ति प्रडियूस होती है जिससे रिकावरी रेट बढ़ जाए उसके बाद जो है सेकेंड स्टेप आती है मैनुवल थेरपी जिसके अंदर फिजियो थेरपी जो पॉपलर ली कहा जाता है एक्टेवर पैसिर एक्सराइस कराई जाती है इसके बाद जब पेशट में थोड़ी सी थेरपी का इस्तेमाल किया जाता है और एंड में जब बहुती फाइन मुवमेंट्स हाथ की ताकत लोटा ने है तो रोबोटेक्स का भी इस्तेमाल किया जाता है तो कोई भी स्टोक का पेशेंट है तो निराज ना हो आज कल स्टोक रिहाबिटेशन से भी बहुत अच्छे म और काफी पेशेंट ऐसे जो ठीक होके जा रहे हैं तो ऐसी चीज का फाइदा उठाएं